पाकिस्तान में ननकाना साहिब गुर्दवारें पे हमले और तोरफोड मामले में दिल्ली में विरोध पदर्शन हो रहा है यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं दिल्ली में सिख समुदाय के लोग सड़क पर उतर कर पदर्शन कर रहे हैं ननकाना साहिब पर हमले का चित किया जाए आपको बता दे नंकाना साहिब गुद्वारे पर उस वक्त हमला किया था भीड ने जब भारत से शद्धालों का जो दल था वो वहां पहुंचा था उस दौरान भीड ने नंकाना साहिब गुद्वारे पर हमला किया था तोड़ फोड़ कीती और बाकाइदा जो विडियो सामने आया, उस विडियो में ननकाना साग गुद्वारे का नाम बदलने तक की धमकी दी गई. मोहित सिंग हमारे सेयोगी जुड़ गया है, मोहित ये विरोध प्रदेशन कहां पर हो रहा है? जिस तरीके से पाकिस्तान में जो हुआ था, उस पूरे मामले को लेकर ये मुद्धा यहाँ पर लगातार करमाया है? बिल्कुल तो ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं दिल्ली के चाड़क के पुरी की मेट्रो स्टेशन के पास सिक्ख समुदाय के लोग जो की सड़कों पर उतर कर विरोध पुदशन करते हुए नजराए. दरेसल ये पाकिस्तान उच्चायोग की तरफ जाना चाहते थे लेकिन इनको रोग दिया गया और ये लोग वहीं पर बैट गए नारेबाजी करते हुए नजराए इनका साफ़तौर पर यही कहना है कि इस पूरे मामले पर भारत सरकार की तरफ से भी कदम उठाया जाए. हाला कि सब के बीच भारत की तरफ से इस हमले की कड़ी निंदा की गई थी विदेश मंत्राले ने साफ़तौर पर पाकिस्तान से सिक्समुदाई की सुरक्षा के जल से जल कदम उठाने के लिए कहा था विदेश मंत्राले ने पाकिस्तान सरकार से आरोप्यों के खलाफ पर दखल के साथ पूरे मामले को उनों उन्हें अंतराष्टिश तर पर पूरे मामले को ले जाना चाहिए और फिलाल की जो गायतरी मापको हालात बता दूँ यहां पर कितने भी प्रोटेश्टस आए हुए इनको चानक्यपुरी थाना इसके भारत यहां पर रोग दिया गया इन लोगों का पूरे जो योजना यहां से आगे जाना यह लोग चाह रहे थे और पाकिस्तानी हाई कमिशन में जाके मेमोरेंडम इनको सौपना था और जिस वास के लिए कि इमरान खान इस पूरे मामले पर शुपी साधे हुए है इसको लेकर भी जितने भी आपर प्रोट इस पूरे मामले में हस्त शेप करें हाला कि विदेश मंतुराले ने पाकिस्तान से कहा है कि जल्द से जल्द सिख समुदाई की सुरक्षा के लिए कड़े कदम उठाए जाए